राजस्तान की खबरे सिर्फ देखिये नहीं, पढ़िये भी राजस्तान तक.com पर राजस्तान में दिन पर दिन स्वास्त विवस्था की पोल खुल रही है प्रदेश के एम्बूलेंसों की हालत तो आप देखी रहे हैं कहीं डीजल खत्म हो जाता है तो कहीं एम्बूलेंस का गेट ही नहीं खुलता अब ज़रा पाली के इस अस्पताल की हालत देखिए जहां की विवस्था ऐसी है कि बीते दिन एक महिला की डिलिवरी अस्पताल के सामने ही सडक पर हो गई यह मामला है पाली जिले के बाली तहसील का यहां एक महिला की डिलिवरी होनी थी परिवार वालों ने उसे एक सरकारी होस्पिटल तक लाया लेकिन उन्हें क्या पता था कि होस्पिटल के दर्वाजे पर ताला लटका मिलेगा परिवार वाले जब महिला को अस्पताल लेकर आए तो वहां बाहर से तारा जड़ा था और ना कोई डॉक्टर था और ना ही कोई कर्मचारी वहीं पेट में दर्द से कराह रही महिला का हाल कुछ ऐसा था कि मजबूरन उसे अस्पताल के सामने ही अपने बच्चे को जर्म देना पड़ा जरा सोचिये उस महिला पर क्या बीती होगी हाला कि इसी हॉस्पिटल के एक डॉक्टर का कहना है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ और उन पर जूटे आरूप लगाए जा रहे हैं इसमें ऐसा बताया जा रहा है कि हॉस्पिटल के बाहर ही महिला के डिलिवरी हो गई जो कि बहुत ही गलत न्यूज है महिला को बाइक पर लाया गया था जिस दोरान ही उसके डिलिवरी हो चुकी थी और डिलिवरी के बाद महिला में ब्लेडी मुना बहुत ही आम बात है जिसके लिए हमारी एनम मेंजी स्रीमती शीमा भाटी को फोन किया गया जो पांच मिनिट के अंदर अंदर हॉस्पिटल पहुँच गई लेकिन ऑस्पिटल के बाहर बैठे के कुछ लोग अलकोहल पी रहे थे जिन्होंने नशे की हालत में ये वीडियोज वाइरल किये हैं जो कि बिल्कुल गलत है हमने डिलिवरी होने के बाद उस महिला को बर्ती करके सारे नेसेसरी इंजेक्शन्स लगाए है डॉक्टर सहाब का कहना है कि महिला के परिजन अस्पताल पर जूठे आरोप लगा रहे हैं लेकिन जब हमारे रिपोर्टर ने मौके पर जाकर परताल की तो पता चला कि वाकई वहां पहले से दर्वाजा बंद था और मजबूरन महिला को अस्पताल के बाहर ही दिलिवरी करनी पड़ी इसके बाद जब अस्पताल प्रजासन को खबर मिली तो आनन फानन में लोग पहुचे और होस्पिटल को खोल कर महिला को अंदर ले जाया गया राजस्थान तक के लिए पाली से भायत भूशन जोसी की रिपोर्ट प्राजस्थान जोसी की बाद